नमस्कार दोस्तों सुआगत है आपके अपनी यूटूब चैनल राजस्तान विरोजगार चातरशंग पे जी हाँ दोस्तों राष्टे श्वास्ते मिशन चेहिस्या स्वास्ते में परिवार कल्यान विबाग ने समस्त सीमेचोज को पत्र लिखते वे एनेचेम के अंतरगत का कार्मिकों की सूषना विजवाने को लेकर एक पत्र जारी किया है और इस पत्र के संदर्म में दिया है कि सिर्मान परमुक्सासन सशिव कार्मिक विभा का पत्र दिनांग 12 अप्रेल 2022 की अनुपालना में मैं बता दूँ विबिन विभागों में कार्रत समविदा क्रमचारि को रास्तान कोंट्रेक्च्वल अपॉन्मेंट टू सीविल पोस्ट रूल्स 2022 लागू करने स्क्रीनिंग करने सहीत विबिन जो बिंदू है उनकी अनुपालना को लेकर 11 जनवरी 2022 को कार्मिक विभाग ने एक अधिसूषना जारी की थी इसी अधिसूषना के प्रत्य उत्त मैन पावर की सूषना बिजवाने तू बार बार सरकार से समरंण पत्र प्राप्त हो रहे हैं परन्तु आप द्वारा किस सोफ्ट्वियर पर अंकित सूषना वास्त्विक सूषना से बिन पाए जाने के कारण राज्य सरकार द्वारा वान चित सूषना बिजवाए जाना सं सुषना है समविदा करमचारी साथ प्लेस्मेंट एजेंसी की जो कार्मिक कार्यत है सरकार उनकी सूषना है बार-बार मांग रही है लेकिन आप क्रिस जो सोफ्ट्वेर है उसमें जो आपने जो सूषना अंकित की और वास्तियुक सूषना है उसमें बिनता है डिफ्रेंस है इसकी वज़े से जो सूषना है राज्य सरकार या कार्मिक विभाग को विजवाए जाना संभव नहीं हो पा रहा है अता इन्होंने काया कि प्राप्त दिशार निर्देश अनुषार पत्र के साथ सलंगन परपत्र फैस्ट संवीदा कार्मिक का और जो सेकंड जो परपत्र सेगोपी मैज सस्ताक्षर और सील थता एक्सल सीट में टाइम्स न्यू रोमन फोंट में सोप्ट परति के साथ आपके कार्यले में पदस्तापित जिला कारेकरम परबंदक और जिला नोडगर नोडल अधिकारी के साथ निम्नांग के तीतियों को एचार अनुबाग के कमरा संक्या 218 दीतियतल स्वास्ते बवन जेपूर में प्राते 10 वजे बिजवाई जाना सुनिश्यत करें तो दोस्तों इन्होंने काया कि बार बार कार्मिक विभाग या सरकार द्वारा संविदा करमचारी की सूशना मांगी जा रही है लेकिन एनेचम योजने के अंत्रक्त ज जो कार्यत कार्मिक है उनकी जो सूशना है आप अपनी जिलों की डेट के नुशार जो है बवन उसमें आपको अनुबाग में कमरा संक्या 218 सेकंड फ्लॉर स्वास्ते बवन में प्राते 10 विजे सूशना के साथ हार्ड कोपी और शोफ्ट कोपी के साथ प्रस्तू थोड़ मैं बता दूँ अजमेर टोंख बीलवडा और नागोर को एक जून बिकानेर हनुमानगड गंगानेगर और चुरू को तीन जून भरतपुर दोलपुर करोली स्वाइमादवपुर को छे जून जेपुर फर्तम जेपुर दित्ती अलवर दोसा जुन जुन और सीकर को साथ जोदपुर बाड मेर जेसल मेर पाली सिरोई हैं जालोर को आठ जून कोटा बुंदी बारा और जालावाड को नो जून उदेपुर रासमंद प्रताबगड डूंगरपुर चितोडगड और बासवड़ा को दस जून को जो सूचना है उसके साथ उपश्तित होना है परियो 2022 लागू होने की पश्यात समविदा क्रमचारी की स्क्रिनिंग नए नियमों के तयत लाना साथ ही मांदे में परिवर्तन करने को लेकर समविदा क्रमचारी की यह सूचना है बार बार यहां पर मांगी जा रही है साथ इन्होंने काया कि कार्मिंक विबाग के जो परमुक्सासन सची हो है उनके भी पत्र का वाला यहां पर दिया है इन्होंने भी इनको एक पत्र जारी किया गया था बार आपरेल को इसी को लेकर इन्होंने काया कि परफत्र फरस्ट में समविदा क्रमचारी और परफत्र details of contractual employees working under NHM जिसमे name of cater cater का नाम आएगा पहले इसके बाद में आप देख सकते हैं serial number, name of employee father name, date of birth contractual post किस परकार की post है किस accountant post पर काम कर रहा है GNM पर इस परकार से posting order number and date and name of issuing authority तो दोस्तों यहाँ पर कब उसको posting मिली, उसका order कितना है किस date को उसको posting मिली और posting देने वाली authority का क्या नाम था छे नमर कोलम में वो आएगा साथ में date of joining on the current post उस पर करेंट पोस्ट पर जो काम कर रहा है उस पर उन्होंने जोइन कभ गिया name of program, किस program के थैत बढ़ती किया गया level of agreement, किस level पर जो है agreement किया गया posting place, कहां पर किस institute या office में posted है किस block में posting है posting location, TSP area में है या non-TSP area में है selection category, general, SC, ST, OBC, MBC या EWS physical handicap है, yes या no, mode of selection, किस परकार से selection किया गया, public जो है, public advertisement issue किया गया या नहीं किया गया, selection process क्या था, written exam था, interview था, maternity status क्या है, married है, unmarried है, widow है या डाइवोस है, मान दे इसको कितना दिया जा रहे है और 31, March 2022 को मान दे कितना है इसका, rationalization उसका हुआ है या नहीं हुआ, इनके बच्चे कितने हैं, 1, June 2002 के पहले कितने हैं और 1, June 2002 के बाद में कितने हैं, साथी, अगर साद इन से ज़्यादा absent है या नहीं, उसका भी यहांपर विवरन है, यानि, injury, कोई action pending है, इसकी खिलाफ, वो भी यहांपर लिखना है, साथी, working by court order, तो court order के साथ काम कर रहा तो उसका भी यहांपर लिखना है if any other detail आपको, कोई भी जो detail है, वो जरूरी समझते तो वो भी यहांपर लिखनी है साथी, district M&E officer DNO, NHM के स्थाक्षर होंगे, district program officer manager, NHM के स्थाक्षर होंगे, साथ आप देख सकते हैं, Chief Medical and Health Officer CMH के विस्थाक्षर होंगे, तो इस परकार से जो परपत्र first था, वो यहांपर समविदा क्रमचारियों से जुड़ा हुआ है, परपत्र जो second है, वो swim service of science थान है, उन से समदित है, जो उसमें आप देख सकते हैं, कौन-कौन सी detail है, तीनों के साइन होंगे, district M&E officer DNO के, district program manager, NHM के और CMH होंगे, आप देख सकते हैं, details of agency employees, agency की मारफात जो भी employees काम कर रहे हैं, उनकी भी details से आप रमागी है, name of agency, NGO के तहित काम कर रहा है, tender का period क्या है, name of HR supplied to the department, उनकी जो कार्मिक agency के माद में से लगें, उनका क्या नाम है, उनके फिता का क्या नाम है, date of birth, किस post के तहित, उनको लगाया गया है, working period है, किस period के लिए लगाया गया है, किस program के तहित लगाया गया है, उनका agreement का level क्या था, SHS, DHS, या other level, इसके लावा working place, किस office institute में इसको लगाया गया है, किस block में है, posting location किस परकार की है, TSP की है, या non-TSP की है, physical handicap है या नहीं, yes या no, category general, OBC, MBC, SCST या EWS, साथी, कौन सी process इसको adopt की गी थी, लगाने के लिए written exam हुआ, interview या other amount में लगाया गया, maternity status क्या है, married है, unmarried है, widow है या डाइवोस है, monthly consolidated payment as per tender कितना दिया जा रहा है, साथी monthly consolidated payment as on 31 March 2022 को कितना दिया जा रहा है, इनके बच्चे कितने हैं, एक जून 2002 के पूर्व कितने हैं, एक जून 2002 के बाद में कितने हैं, अगर कोई साथ दिन से ज्यादा absent है, तो उसका विवरणी भी यहाँ पर लिखना होगा, कोई action pending है इसकी खिलाफ, तो उसका भी विवरणी यहाँ पर लिखना होगा, और अगर कोई इनने जो details हैं, आप जरूरी समझते हैं, तो वो भी लिखनी होगी, तो दोस्तों, NHM ने भी अपने समविदा करमचारी और agency जो कार्मिक है, उनकी जो सूसना हैं, वो यहाँ पर मांग ली है, मैं बता दू, कार्मिक विभाग द्वारा, adoption की जो कार्मिक है, समविदा करमचारी और agency कार्मिकों को, वो यहाँ पर की जानी है, इसकी को लेक कर, बार-बार यहाँ पर सूसना हैं, मांगी जा रही है, बड़ियों फसंद आये तो अपने दोस्तों के साथ लाइक और शेयर करना ने बुलें, आपके अपने यूटूब चैनल राजतान विरोजगार चात्रशन को सस्क्राइब करें, धन्यवाद दोस्तों,